रूड़की में गगनहड छेत्र की खूनी जड़प के मामले में पुलीस की ओर से कारवाई नहीं होने पर लोगों में डर का माहल बना हुआ है दरसल बीती 23 नौंबर को मचली बजार छेत्र में दो पक्षों में धारदार हतियार से एक दूसरे परवार करने का मामला सामने आया था इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर भी खूब वैरल हुआ था जिसके बाद पुलीस ने आरोप्यों पर मुकदमा दर्ज किया था लेकिन मुकदमा दर्ज हो जाने के इतनी दिन बाद भी मामले में आरोप्यों की गरफतारी नहीं हो पाई है वहीं घटा में घायल हुए युक के परिजनों का कहना है कि मामले में कारवाई नहीं होने के चलते उनके पूरे परिवार पर खत्रा बना हुआ है उन्होंने पुलीस से जल्द मामले में कारवाई की अपील की है गजरौला गई थी और वहाँ पूच्ताच और जानकारी करने के बाद वहाँ से गजरौला इंस्ट्टूट के जो डारेक्टर थी विवेग किमा और जो चात्रों को जो बिचौलिया बनके जो चात्रों के परपत्र लेना और चेक ले जाना इस ताइप का काम दुकरते थे वो आशीष आशीष इनको गिरफतार किया गया और आज इनने जाने में केश करें